नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant 80 उत्कृष्ट विद्यालयों का करेंगे शुभारंभ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 2 मई को जिला स्तरीय 80 उत्कृष्ट विद्यालयों का शुभारंभ Ranchi के धुरवा स्थित ठाकुर विश्वनाथ सहदेव उच्च विद्यालय से करेंगे। ठाकुर विश्वनाथ सहदेव उच्च विद्यालय को भी उत्कृष्ट विद्यालय में तब्दील किया गया है। ये सभी 80 विद्यालय सीबीएसई से मान्यता प्राप्त हैं, जहां बच्चों को अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा दी जाएगी। इसके साथ ही राज्य के बच्चों को बेहतर शिक्षा का अधिकार भी प्राप्त होगा। बता दें, Jharkhand के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा जब सरकारी स्कूलों को निजी स्कूलों की तर्ज पर विकसित करने की सोच को अमली जामा पहनाया जा रहा है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने पूरे राज्य में 80 जिला स्तरीय उत्कृष्ट विद्यालय, 325 प्रखंड स्तरीय लीडर स्कूल और चार हजार इक्यानवे ग्राम पंचायत स्तरीय आदर्श विद्यालय बनाने एवं सरकारी स्कूलों के 15 लाख से अधिक बच्चों को उत्कृष्ट विद्यालय शिक्षा के अवसर प्रदान करने का लक्ष्य तय किया है। सरकार गठन के बाद से ही मुख्यमंत्री उत्कृष्ट विद्यालय के निर्माण कार्य एवं सीबीएसई संबद्धता को जल्द से जल्द पूरा करने के लिए गंभीर थे। Jharkhand के लोगों को अभी गर्मी से राहत मिलेगी। राज्य में फिलहाल 7 मई तक बारिश की संभावना है। इस दौरान गर्जन के साथ तेज हवा भी चलने की संभावना जताई गई है। इसको देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। मौसम केंद्र Ranchi ने गर्जन, वज्रपात और तेज हवा चलने को लेकर चेतावनी जारी किया है। बताया गया है कि 2 मई को राज्य में कहीं-कहीं गर्जन, वज्रपात के साथ तेज सतही हवा चलने की संभावना जताई गई है। इस दौरान हवा की अधिकतम गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। वहीं 3 और 4 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग यानी संथाल क्षेत्र के अलावा धनबाद और गिरिडीह क्षेत्र, दक्षिणी भाग यानी कोल्हान और सिमडेगा तथा निकटवर्ती मध्य भाग Ranchi और उसके आसपास के क्षेत्र में कहीं-कहीं गर्जन, वज्रपात होने की चेतावनी जारी की गई है। इस दौरान मौसम विभाग ने 2 से 4 मई 2023 तक राज्य में येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में जातीय जनगणना पर राजनीति। Jharkhand में जातीय जनगणना पर सियासी दलों में राजनीति गरमा गई है। आजसू पार्टी की मांग पर झामुमो ने कहा है कि हम जातीय जनगणना के पक्ष में, लेकिन जिसकी पिछलगू है आजसू पार्टी वह सार्वजनिक अपना स्टैंड करे। इधर कांग्रेस ने इसे जरूरी बताया है तो बीजेपी अब तक इसको लेकर असमंजस में है। बता दें, भाजपा की सहयोगी आजसू पार्टी ने रविवार को सामाजिक न्याय मार्च में Jharkhand में जातीय जनगणना की मांग कर एक बार फिर इस मुद्दे को गरमा दिया। आजसू पार्टी ने रविवार को Jharkhand में जातीय जनगणना नहीं होने पर सड़क से सदन तक आंदोलन की घोषणा भी कर दी है। इसको लेकर अब राजनीतिक बयानबाजी तेज हो गई है।
Jharkhand में मनाया गया महाराष्ट्र और गुजरात का स्थापना दिवस। Jharkhand के राजभवन में सोमवार को महाराष्ट्र और गुजरात राज्य का स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। दोनों राज्यों के स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि इन दोनों राज्यों का समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और गौरवशाली इतिहास रहा है। देशवासियों को गुजरात और महाराष्ट्र के गौरवशाली इतिहास और समृद्ध विरासत पर गर्व है। बता दें, राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि महाराष्ट्र और गुजरात राज्य का देश के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान है। उन्होंने कहा है कि आज अगर भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनी है तो इसमें इन दोनों राज्यों की अहम भूमिका रही है। राज्यपाल ने कहा है कि यह खुशी की बात है कि Jharkhand में रहने वाले महाराष्ट्र और गुजरात के लोग यहाँ भी विभिन्न क्षेत्रों में अपना महत्वपूर्ण योगदान Jharkhand के विकास में दे रहे हैं। Ranchi यूनिवर्सिटी का छत्तीसवां दीक्षांत समारोह आज। Ranchi यूनिवर्सिटी के छत्तीसवें दीक्षांत समारोह का आयोजन आज मंगलवार को मोराबादी में किया गया है। पहली बार समारोह का लाइव टेलीकास्ट भी किया जाएगा। डिग्री या गोल्ड मेडल लेने वाले विद्यार्थी के परिवार या अन्य लोग घर बैठे समारोह का सीधा प्रसारण सुबह दस बजे से देख सकेंगे। इसके लिए विद्यालय द्वारा लिंक जारी कर दिया गया है। इक्यासी विद्यार्थियों को गोल्ड मेडल दिए जाएंगे। वहीं सुरक्षा के लिहाज से समारोह स्थल में किसी भी चेहरा ढक कर या काला वस्त्र पहनकर आने पर प्रवेश नहीं कर दिया जाएगा। मोबाइल, बैग और ब्रीफकेस आदि को साथ लाने की मनाही रहेगी। वहीं दीक्षांत समारोह में राज्यपाल सह कुलाधिपति सीपी राधाकृष्णन मुख्य अतिथि होंगे। पीएलएफआई के खिलाफ बड़ी कामयाबी, नक्सली कमांडर गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम जिला सुरक्षा बल को बड़ी कामयाबी मिली है। सोमवार को सुरक्षा बलों ने भारी मात्रा में हथियार बरामद किया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि 30 अप्रैल की रात खूंटी जिले में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर सुखराम गुड़िया उर्फ रोड़ो की गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तारी के बाद उसने अपने बयान में बताया है कि पीएलएफआई उग्रवादियों द्वारा उपयोग किए जा रहे हथियारों को चाईबासा के गुदड़ी थाना और बंदगावा और थाना क्षेत्र में छुपा कर रखा गया है। इस संबंध में त्वरित कार्रवाई करते हुए चाईबासा जिला बल, खूंटी जिला बल एवं सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन के एक संयुक्त अभियान दल गठित कर दिया गया है। शिक्षण संस्थानों के पास नशीले पदार्थ की बिक्री पर Hemant सरकार तलब। Jharkhand हाई कोर्ट ने स्कूल कॉलेजों के पास शराब एवं अन्य नशीले पदार्थ की बिक्री पर सरकार से जवाब मांगा है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सोमवार को एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए स्वास्थ्य विभाग और उत्पाद विभाग को तीन सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। अदालत ने दोनों विभागों से यह बताने को कहा है कि स्कूल और कॉलेज के छात्रों को नशे की लत से दूर रखने के लिए क्या कदम उठाया गया है। छात्रों को नशे से बचाने के लिए अब तक क्या कार्रवाई की गई। मामले की अगली सुनवाई 8 मई को होगी। बता दें, इस संबंध में शिवाकांत पांडे ने जनहित याचिका दायर की है।
Jharkhand में गर्मी में सर्दी का एहसास। Jharkhand का मौसम पूरी तरह से बदल गया है। प्रचंड गर्मी के इस सीजन में भी लोगों को ठंड का एहसास हो रहा है। एक दिन में तापमान 10.6 डिग्री तक घट गया है। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान पिछले 24 घंटे के दौरान 10.6 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है। इसके साथ ही अधिकतम तापमान 26.1 डिग्री हो गया है, जो सामान्य से 13.2 डिग्री कम है। यहाँ का न्यूनतम तापमान भी 0.3 डिग्री घटकर 22.7 डिग्री हो गया, जो सामान्य से 1.9 डिग्री कम है। बता दें, राजधानी Ranchi में भी तापमान में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान 4.8 डिग्री घटकर 26.4 डिग्री सेल्सियस रह गया है। Ranchi यूनिवर्सिटी में साइबर सिक्योरिटी की होगी पढ़ाई। Ranchi विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में कुलपति सभागार में सोमवार को सप्लीमेंट्री एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया। यह supplementary MOU cyber security course शुरू करने के लिए Ranchi विश्वविद्यालय साइबर पीस एवं सीपीसी के बीच किया गया। कुलपति की उपस्थिति में Ranchi विश्वविद्यालय के कुल सचिव डॉक्टर मुकुंद चंद्र मेहता, बीएसएनएल के जीएम, आईटी चेयरमैन यूपी शाह एवं साइबर पीस के global president major Vineet Kumar ने इस सप्लीमेंट्री एमओयू पर हस्ताक्षर किए। इस अवसर पर मेजर विनीत कुमार ने कुलपति RU professor doctor Ajit Kumar Sinha को एक पुस्तक भी भेंट की। इसमें साइबर हमलों और उसके बचाव की जानकारी है। जेएमएम नेता प्रदीप हाजरा का निधन। गिरिडीह के झामुमो नेता प्रदीप हाजरा की सोमवार सुबह मौत Ranchi में इलाज के दौरान हो गई। 48 वर्षीय प्रदीप हाजरा बीते तीन से चार दिनों से बीमार चल रहे थे। प्रदीप जमुआ के पूर्व दबंग विधायक बलदेव हाजरा के बड़े बेटे थे। प्रदीप की तबीयत बीते कई दिनों से काफ़ी खराब चल रही थी। चेकअप के बाद डॉक्टरों ने प्रदीप के परिजनों को बताया था कि प्रदीप की किडनी और लीवर के बीच में स्टोन है। Ranchi के पारस अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। इलाज के दौरान रविवार रात को अचानक स्थिति नाजुक हो गई और सोमवार को मौत हो गई। बता दें, शाम लगभग पाँच बजे लोग शव को लेकर घर जमडीहा बागी के लिए रवाना हुए। पूरे गांव में शव के अंतिम दर्शन को शाम से भीड़ इंतजार कर रही है। रात लगभग दस बजे लोग शव लेकर पहुंचेंगे। पूरी देवरी जमुआ में खबर आग की तरह फैल गई है। लोग एक दूसरे से फोन से बात कर घटना की पुष्टि करने में लगे हुए हैं। धन्यवाद।